Hello guys, welcome to HP competitive exam. देखिए आज के इस वीडियो में हम जीके कवर करेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। अ, मेरी कोशिश रहती है इस वीडियो को मैं डेली आठ बजे आपके लिए प्रोवाइड कराऊं। इससे पहले भी मैं काफ़ी वीडियो प्रोवाइड करा चुका हूं आपके एग्जाम्स के लिए। तो चलते हैं आज की इस वीडियो की तरफ। देखिए उससे पहले मैं पिछली जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको राज्यसभा सांसद के बारे में बताया था। तो तीन राज्यसभा सांसद बताए थे मैंने हिमाचल प्रदेश से। तो उनमें जो है विप्लव ठाकुर की जगह इंदु गोस्वामी कर लीजिएगा, ठीक है। विप्लव ठाकुर की जगह अब आ गई हैं इंदु गोस्वामी, ठीक है। मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया था। तो हमारे जो तीन राज्यसभा सांसद है उसमें एक है इंदु गोस्वामी, आनंद शर्मा प्लस जेपी नड्डा। तो तीन जो हिमाचल प्रदेश से सांसद है राज्यसभा के वो है इंदु गोस्वामी, आनंद शर्मा और जेपी नड्डा। इसे आप क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है, करेक्ट कर लीजिएगा। चलते हैं आज के वीडियो की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस नदी को लाल नदी के नाम से जाना जाता है, ठीक है, स्पेशली इन हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में आपको बताना है किस नदी को जो है, एचपी में कर देता हूं यहाँ पे, हिमाचल में किस नदी को लाल नदी के नाम से जानता है, जाना जाता है, तो यह है सतलुज नदी, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। मैं हिमाचल इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इंडिया पे जो है लाल नदी कोई और है। तो यहीं से देख लेते हैं। देखिए अगर आपसे जो है ऑप्शन में सतलुज ना आए, कोई और अदर ऑप्शन आए, तो आप किस पे टिक करोगे। तो देखिए जो रेड रिवर ऑफ इंडिया है वो है ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी जो है इसे कहते हैं हम red river of India. Bharat की लाल नदी कौन है? ब्रह्मपुत्र। अगर हिमाचल की पूछे आपसे तो सतलुज पे आप टिक कर सकते हो। अच्छा, मैंने जितनी बार मैं आपको क्वेश्चन कराता हूँ, मैं आपको कराता हूँ कि हिमाचल प्रदेश की कितनी मेन रिवर है, मेजर जो रिवर है, मुख्य नदियाँ हैं, वो है पाँच, ठीक है। चार ऑप्शन में मैं दिख रही है आपको, सतलुज है, व्यास है, चिनाब, यमुना और जो चौ पांचवी है वो है रावी नदी, रावी नदी, ठीक है। सबसे लंबी नदी कौन सी है, longest river of Himachal Pradesh, तो ये है सतलुज, लॉन्गेस्ट रिवर है सतलुज। शॉर्टेस्ट सबसे छोटी है यमुना, यमुना सबसे छोटी है। और चिनाब जो है एक ऐसी है, ये लार्जेस्ट है। जब लार्जेस्ट और लॉन्गेस्ट में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो लार्जेस्ट का मतलब है कि इसका जो जल घनत्व है, यानी पानी की जो कैपेसिटी है, इसका वॉल्यूम जो है वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। यानी पानी की जो स्टोर करने की कैपेसिटी है वो चिनाब की ज़्यादा है, लेकिन अगर लेंथ वाइज बात करें हम तो लेंथ वाइज सतलुज नदी लंबी है। नेक्स्ट देखते हैं हम। अच्छा, सतलुज नदी पे जो है एक बांध बना हुआ है, गुरु झील बनी हुई है, सॉरी, गोविंद सागर झील, गोविंद सागर लेक बनी हुई है किस नदी पे? ये बनी है आपकी सतलुज नदी पे। आप मुझे डिस्ट्रिक्ट बता सकते हो किस डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। कमेंट जरूर कीजिएगा कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, और साथ के साथ एक कमेंट भी जरूर कीजिएगा आपको वीडियो अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है, ताकि मैं इसमें जो है और सुधार कर सकूं जहां कमी रह रही है, और मुझे इससे थोड़ा सा मोटिवेशन भी मिलता है आपके कमेंट से। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, सुकेती फॉसिल पार्क।
ठीक है, सुकेती फॉसिल पार्क हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये कौन सा जिला है? ये है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट आपकी, ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब ऑप्शन दे रखे हैं हमने, तो सोलन में है आपका एक वन्य जीव अभ्यारण्य यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जिसका नाम है शिल्ली। शिल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या है, क्यों फेमस है? क्योंकि सबसे छोटी है, smallest wild life sanctuary of Himachal Pradesh कौन सी है? शिल्ली है, जो कि लोकेटेड कहाँ पे है? सोलन के अंदर है। शिमला में हिमाचल प्रदेश का चिड़ियाघर भी लोकेटेड है शिमला के टूटी गंडी में, और यहाँ पे है आपकी दरांगटी करके एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। दरांगटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? तो ये भी कहाँ पे लोकेटेड है? शिमला के अंदर। कुल्लू में जो है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, ठीक है, सभी जानते हैं इसको। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है? कुल्लू के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट है कौन सी पर्वत श्रृंखला यानी माउंटेन जो रेंज है लाहौल स्पीति और किन्नौर को तिब्बत से अलग करती है? तो लाहौल स्पीति और किन्नौर जो हमारी दो डिस्ट्रिक्ट है इन्हें तिब्बत से अलग करती है झांस्कर रेंज, यानी कौन सा? ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो ये रेंज है, मैंने तीन तरह की रेंज बताई थी आपको हिमाचल में। जो निम्न पहाड़ियां हैं उन्हें शिवालिक रेंज के नाम से हम जानते हैं, निम्न पर्वत। इनकी जो हाइट है वो है साढ़े तीन सौ मीटर से लेके पंद्रह सौ मीटर तक, साढ़े तीन सौ मीटर से लेके पंद्रह सौ मीटर तक हाइट है शिवालिक रेंज की। निम्न पर्वत इन्हें कहते हैं हम। आपका सोलन का एरिया हो गया, ठीक है, या सिरमौर का एरिया हो गया, वहाँ पे पाए जाते हैं। धौलाधार जो है ये कांगड़ा साइड में ज़्यादा पड़ते हैं, इनकी रेंज है पंद्रह सौ मीटर से लेके पैंतालीस सौ मीटर। इनकी रेंज कितनी है? पंद्रह सौ मीटर से लेके पैंतालीस सौ मीटर। और झांस्कर जो रेंज है ये हाईएस्ट रेंज है, सबसे ऊंची अगर कोई पर्वत श्रृंखलाएं हैं तो झांस्कर रेंज में पाई जाएगी हिमाचल प्रदेश में। और ये आपका जो किन्नौर का एरिया है, लाहौल स्पीति का एरिया है, यहाँ पे पाए जाते हैं। पैंतालीस सौ मीटर के अबव होती हैं इनकी हाइट, ठीक है। पैंतालीस सौ मीटर से ऊपर के जो भी पर्वत श्रृंख चोटियाँ रहेगी वो सब कौन सी रेंज में आएगी आपकी? झांस्कर रेंज में। अच्छा, अरावली, तो अरावली जो है ये राजस्थान की रेंज है, ठीक है, ओल्डेस्ट रेंज है भारत की। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो अरावली है। और अगर हम बात करें इस पे एक चोटी है जिसका नाम है गुरु शिखर चोटी। कौन सी? गुरु शिखर। गुरु शिखर पीक आपसे एग्जामिनर डायरेक्ट वे में पूछ सकता है कहाँ लोकेटेड है, तो राजस्थान डिस्ट्रिक्ट राज्य में है, ठीक है, स्टेट में है। और इसकी जो ऊंची चोटी है अरावली रेंज की, ये है गुरु शिखर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिमाचल प्रदेश के कितने जिलों की सीमा यानी बाउंड्री लाइन जो है हरियाणा राज्य से लगती है? तो हमारा पड़ोसी राज्य है, मैं मैपिंग आपको एक जरूर एक दिन जरूर कराऊंगा, ठीक है, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैपिंग से जो मैं पूरा आपको जियोग्राफी जो है, जो भी मेन मेन जियोग्राफी रहेगी हिमाचल प्रदेश की, वो मैपिंग से मैं आपको समझा दूंगा, तो मुझे याद जरूर करा दीजिएगा, ठीक है। मेरा शेड्यूल थोड़ा सा बिजी रहता है इसलिए जो है मैं वीडियो नहीं बना पाता, लेकिन मैं अब कोशिश करूंगा डेली बनाने की। तो देखिए हिमाचल प्रदेश के कितने जिलों की सीमा हरियाणा से लगती है, तो दो जिले हैं हमारे, यानी ऑप्शन नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। जिले कौन कौन से हैं याद कीजिएगा, सोलन और सिरमौर।
सोलन और सिरमौर हमारी दो डिस्ट्रिक्ट है जिनकी सीमा लगती है किससे? हरियाणा राज्य के साथ, ठीक है। और हरियाणा से मैं बात करूं तो हरियाणा की कैपिटल क्या है? हरियाणा की कैपिटल है आपकी चंडीगढ़, ठीक है। दो राज्य है पंजाब और हरियाणा, इनकी दोनों की कैपिटल है चंडीगढ़। हरियाणा के भी मुख्य मंत्री है खट्टर, ठीक है, मनोहर लाल खट्टर। इन्होंने अभी एक बुक लॉन्च करी, the air act, the air act 1981। इन्होंने अभी एक बुक जो है लॉन्च करी जिसका नाम है द एयर एक्ट 1981। चंडीगढ़ में ही एक आपकी लेक है सुखना लेक, ठीक है। सुखना झील कहाँ पे है? चंडीगढ़ के अंदर है। आ, मैं हरियाणा से बेसिकली आपको कराना चाह रहा था सूरजकुंड मेला, सूरजकुंड मेला तो हरियाणा में लगता है, ठीक है। इस बार की जो इसकी थीम स्टेट थी, थीम स्टेट कौन सी थी? तो थीम स्टेट थी हमारा हिमाचल, इसकी थीम स्टेट थी हिमाचल। तो हिमाचल ने क्या किया, जिस तरह से मेला लगता है इसी की तरह अपना एक मेला जो है डिजाइन किया जिसे हमने नाम दिया क्राफ्ट मेला, ठीक है। हिमाचल भी अब जो है जैसे सूरजकुंड मेला लगता है हरियाणा का, उसी तरह एक मेला आयोजित करेगा जिसका नाम है क्राफ्ट मेला। ये लगेगा आपका चंबा घाट सोलन में, ठीक है। तो इतनी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाती है। और हरियाणा जो है फर्स्ट राज्य बना था, ठीक है, फर्स्ट स्टेट बना था जिसने फॉरेन विभाग यानी फॉरेन जो मिनिस्ट्री है, विदेश विभाग जो है वो लॉन्च किया था अपनी सरकार में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन है पांगी को चंबा से कौन सा दर्रा जोड़ता है? ठीक है, तो पांगी को जो है चंबा से जोड़ता है आपका साच दर्रा, ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, 1805 में गोरखा सेना का नेतृत्व किसने किया था जब कांगड़ा पर आक्रमण हुआ था? तो कांगड़ा पर जब आक्रमण हुआ था, कब हुआ था? 1805 में, ठीक है। तो गोरखाओं का जो सेना कमांडर था उसका नाम था अमर सिंह थापा, ठीक है। काफी फेमस जो है कमांडर था गोरखों का, अमर सिंह थापा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हिमाचल प्रदेश की किस छावनी से हुई थी? ठीक है, कौन सी जो है आर्मी कैंट था जहां से इसकी शुरुआत हुई थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की? तो ये हुई थी कसौली कैंट से। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये पड़ता है आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर? सोलन डिस्ट्रिक्ट के अंदर, सोलन डिस्ट्रिक्ट के अंदर है आपका कसौली छावनी। अच्छा, मैं यहाँ से आपको करा देता हूँ 1857 की जो क्रांति हुई थी, महान क्रांति से हम कह सकते हैं, ठीक है। पहला जो है हमारा स्वतंत्रता आंदोलन था, स्वतंत्रता के लिए भारत का। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जो हीरो माने जाते हैं वो माने जाते हैं मंगल पांडे, इन्हें माना जाता है मंगल पांडे। इनसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है, इनके बटालियन पूछता है एग्जामिनर। तो हुआ क्या था कि अठारह सौ छप्पन में अंग्रेजों ने निर्णय लिया था, जो उनकी पुरानी बंदूकें थी कि उनके उनको रिप्लेस करके जो है नई बंदूकें, नई असॉल्ट राइफल जो है हम लेके आएंगे अपनी आर्मी में। और उनसे आने से कोई ज़्यादा फर्क तो नहीं था, लेकिन जैसे उनको खोलते थे उन्हें लोड करने के लिए उन बंदूकों को, तो उसके ऊपर जो चमड़ा लगा हुआ था उसे मुंह से खोलना पड़ता था, ठीक है। उसके ऊपर का जो हुक था उसे मुंह से खोलना पड़ता था और वो हुक बना था आपके गाय के मांस का, गाय के मांस का बना था, जिसके लिए जो है ये आपके मंगल पांडे थे, इन्होंने मना कर दिया था, ठीक है। फर्स्ट इंडियन थे जिन्होंने मना किया था उस हुक को खोलने से कि हम इसे मुंह से नहीं खोलेंगे, इसमें गाय का मीट लगा हुआ है। तो देखिए इनका जो संबंध था किससे था, ये थे चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री से, ठीक है। पैदल जो आपकी इन्फेंट्री होती है, पैदल सेना, उनमें से थे कौन सी, चौंतीसवीं। तो याद कीजिएगा एग्जामिनर पूछता है कौन सी बटालियन में थे, तो चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री में थे। तो इन्होंने जो है उसे मना कर दिया था कि मैं नहीं करूंगा, और अंग्रेजों ने क्या किया, इन्हें आठ अप्रैल उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन सॉरी अठारह सौ सत्तावन को इन्हें फांसी दे दी। आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को इनको फांसी दे दी। उसके बाद थोड़ा सा जो है शांति रही, लेकिन दस मई दो हज़ार दस मई अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, दस मई अठारह सौ सत्तावन से क्या हुआ, मेरठ से, मेरठ जो कैंट था वहाँ से एक आंदोलन शुरू हुआ, ये क्रांति शुरू हुई कहाँ से, मेरठ से, ठीक है। जो आपके ये हीरो थे मंगल पांडे, इन्हें फांसी दे चुके थे उस टाइम आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन में। लेकिन उसके बाद कुछ एक दिनों बाद जो है अठारह मई से, दस मई से सॉरी, ये आंदोलन शुरू हुआ मेरठ से, ठीक है। और जो ये शुरू किया, ये शुरू किया आपकी बीस नेटिव इन्फेंट्री ने, ठीक है, बीस बंगाल नेटिव इन्फेंट्री थी, उन्होंने इसे शुरू किया था। ये भी एक पत जो है बटालियन थी आर्मी की उस टाइम पे, ठीक है। फिर जो है वहाँ से शुरू हुई थी। फिर अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने जो भी आर्मी थी उन्हें लगा कि अब कंट्रोल से बाहर हो रहा है, तो उसने आर्मी में टू रेसो वन की रेसो में जो है जवान भर्ती करना शुरू किए, ठीक है। टू रेसो वन यानी अगर तीन जवान उनको चाहिए थे आर्मी में तो उसमें दो जो है वो ब्रिटिश के रखेंगे और एक रखेंगे आपका इंडियन। तो मैं आपको पूरा समझा देता हूँ इसमें। तो टू रेसो वन में जो है इन्होंने भर्ती करने शुरू कर दिए और हिमाचल भारतीय, ठीक है, हिमाचल से मेरे को हिमाचली याद आ रहे हैं, लेकिन जो भारतीय था, भारतीय को ज़्यादा से ज़्यादा जो है, जो भी इनकी आर्मी थी ब्रिटिश आर्मी, उसे सूबेदार का पद देते थे, सूबेदार, ठीक है। जो हाईएस्ट पद होता था, हाईएस्ट पोस्ट दी जाती थी किसी इंडियन को आर्मी में ब्रिटिश टाइम में, तो दी जाती थी सिर्फ सूबेदार, ठीक है। ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय उन्होंने कर दिया था कि हम सूबेदार से ऊपर को ऊपर किसी को पद नहीं देंगे, ठीक है। तो उस टाइम क्या था, गोरखा थे, कुछ एक सिख थे, उन्होंने जो है अंग्रेजों का साथ दिया था। तो अंग्रेजों ने उन्हें जो है एक लड़ाकू जातियां घोषित कर दी थी। गोरखा हो गया आपके, पठान हो गए, सिख हो गए, ठीक है, इनको लड़ाकू जातियां घोषित कर दिया था। तो कब शुरू हुई थी ये? ये हुई थी दस मई अठारह सौ सत्तावन से, और हिमाचल में जो है कसौली से, से इसका जो है शुरुआत हुई थी, कसौली कैंट से। नेक्स्ट देखते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु नदी बहती है किस क्षेत्र में, ठीक है।
क्वेश्चन थोड़ा बहुत उल्टा पुल्टा हो जाता है। सिंधु नदी किस क्षेत्र में बहती है भारत में? तो ये बहती है आपकी Jammu and Kashmir, option number first हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सिर्फ जम्मू कश्मीर से बहती है, फिर बार बार से होती हुई आपकी चल जाती है पाकिस्तान में, ठीक है। पाकिस्तान की जो है मेजर रिवर है ये। अच्छा, सिंधु जल समझौता कब हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में? तो ये हुआ था नाइनटीन सिक्सटी, उन्नीस सौ साठ में जो है सिंधु जल समझौता हुआ था। इसमें जो है भारत को जो है बीस परसेंट पानी दिया जाएगा और पाकिस्तान को अस्सी परसेंट। भारत को भारत को दिया जाएगा कितना? बीस परसेंट, पाकिस्तान को दिया जाएगा अस्सी, ठीक है। ये मेनली जो है <coughs> तीन नदियों को मिला के था आपकी, एक सिंधु रिवर होगी, सेकंड नंबर पे थी चिनाब रिवर और तीसरी थी झेलम। तीसरी कौन सी थी? झेलम, ठीक है। इन तीनों का जो है संगम था, तीन तीनों नदियों को मिला के इनका बीस परसेंट पानी का जो यूज़ है वो भारत कर पाएगा और अस्सी परसेंट जो पानी है उसका यूज़ करेगा पाकिस्तान। हुआ कब था? नाइनटीन सिक्सटी में, ठीक है। उस समय जो हमारे प्रधानमंत्री थे वो थे जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान की तरफ से जो ये हुआ था समझौता हुआ था, ये हुआ था अयूब खान की तरफ। नेक्स्ट देखते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय एवं स्वतंत्र भारत के पहले RBI governor, Reserve Bank of India में पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो ये थे आपके सी डी देशमुख, यानी ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन देखिएगा दो तरीके से आता है, एक तो आपसे डायरेक्टली पूछेगा कि आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे, तब आपको ऑसबॉर्न स्मिथ के ऊपर टिक करना है। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछे प्रथम भारतीय या फिर स्वतंत्र भारत के पहले आरबीआई गवर्नर, तो आपको सी डी देशमुख के ऊपर टिक करना है, ठीक है। तो जो आरबीआई है ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के लिए स्टैंड करता है, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। बना कब था? एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस, ठीक है। हमारा जो भारतीय शासन अधिनियम आया था उन्नीस सौ पैंतीस, उसके तहत इसका गठन किया गया था, ठीक है। उसी अधिनियम के तहत उन्नीस सौ सैंतीस में जो है बंगला जो आपका बर्मा है, ठीक है, वो भारत से अलग हुआ था। तो मैं आपको बता दूं जो भारतीय रिजर्व बैंक है एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को इसकी स्थापना हुई। एक अप्रैल को हम क्या मनाते हैं? वित्त वर्ष, ठीक है। भारत का जो वित्त वर्ष है, फाइनेंस ईयर है, वो शुरू कब होता है? वो एक अप्रैल से ही शुरू होता है। आरबीआई जो है सभी बैंकों का हेड होता है। अभी करंट टाइम में इसके जो गवर्नर है वो कौन है? शक्तिकांत, शक्तिकांत दास, ये है करंट टाइम में, ठीक है। नाव लिख देता हूँ यहाँ पे। अभी करंट टाइम में कौन है? शक्तिकांत दास है। और हेडक्वार्टर लोकेटेड है कहाँ पे है इसका? हेडक्वार्टर है मुंबई में, मुंबई के अंदर हेडक्वार्टर है आपका आरबीआई का। और देखिए जो एक रुपये का आपका सिक्का होता है या नोट होता है, एक रुपये का या तो सिक्का या नोट, एक रुपये का आपका सिक्का होगा या नोट होगा, उस पर जो साइन होते हैं या उसे जो अनुमोदित करते हैं वो करते हैं भारत के वित्त मंत्रालय। भारत सरकार का जो वित्त मंत्रालय है वो जारी करता है एक रुपये का नोट या एक रुपये का सिक्का। उसके ऊपर की जितनी भी मनी होती है, जितनी भी करेंसी होती है, वो सब इसके द्वारा संचालित की जाती है आरबीआई द्वारा।
ठीक है, वो किसके द्वारा संचालित की जाएगी? आरबीआई के द्वारा संचालित की जाएगी। अब एग्जामिनर पूछता है आपका कि पहले चरण में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, तो पहले चरण में चौदह बैंकों का नेशनलाइजेशन हुआ था, चौदह बैंक जो है राष्ट्रीयकृत हुए थे। सेकंड चरण में छः बैंक। नेक्स्ट देखते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदह से कम उम्र के बच्चों से कारखानों में कार्य करवाना अपराध है, किस अनुच्छेद में कहा गया है? ठीक है, चौदह साल से कम के जो बच्चे हैं उनसे हम कारखानों में काम नहीं करवा सकते, तो कौन सा अनुच्छेद हमें ताकत देता है? ठीक है, ये प्रोवाइड कराता है हमें अनुच्छेद चौबीस, ऑप्शन नंबर फोर्थ बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। यहाँ पे कौन सा अधिकार है हमारा? शोषण के विरुद्ध अधिकार। ठीक है, शोषण के विरुद्ध अधिकार आता है हमारा, ये हमारा जो है राइट है हमारा, ठीक है, मौलिक अधिकार है ये। अच्छा, अब हम यहाँ ऑप्शन देख लेते हैं तेईस, तेईस भी जो है शोषण के विरुद्ध में ही आता है। इसमें क्या होता है तेईस में, तेईस की बात करें तो मानव तस्करी पर रोक लगाई गई थी इस पर, ठीक है, आप किसी को खरीद या बेच नहीं सकते मानव से, मानव को, ठीक है। और इसमें एक और पॉइंट जोड़ा गया था कि ज़रूरत पड़ने पर, अगर कभी देश को आपकी ज़रूरत पड़ी तो आपको बाध्य किया जा सकता है देश सेवा के लिए, मतलब आपसे ज़बरदस्ती अगर आपका इच्छा भी नहीं है देश सेवा करने के लिए तब भी आपको देश सेवा के लिए लिया जा सकता है। लेकिन मुझे नहीं लगता है ऐसी कभी सिचुएशन आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि जनसंख्या बहुत ज़्यादा है भारत की। और अनुच्छेद चौदह देखिए तो अनुच्छेद चौदह क्या कह रहा है, समान राज्य, मतलब जो भी स्टेट गवर्नमेंट होएगी वो सभी जनसंख्या जनगणना के लिए, ठीक है, जितने भी आपके लोग हैं सभी जो भी वहाँ की जनता है उसके लिए सेम कानून लेके आएगी, ठीक है, सेम लॉ क्रिएट किया जाएगा सबके लिए, मतलब किसी को कोई छूट नहीं दी जाएगी। अगर फांसी फांसी की सज़ा होती है, अगर किसी के मर्डर करने पे फांसी की सज़ा सुनाई जाती है तो जो है एक मिडिल मैन है उसे भी वही सज़ा, अगर कोई बिजनेसमैन है उसके लिए भी वही सज़ा, तो मतलब सेम लॉ है सभी के लिए, ठीक है, अकॉर्डिंग टू चौदह। अब बाईस की बात करें अगर हम, तो बाईस में जो है गिरफ्तार करने का अधिकार है, ठीक है, अगर आप कोई जुर्म करते हैं उस टाइम अगर आपको गिरफ्तार किया जाता है उस समय भी आपके कुछ एक अधिकार होते हैं। क्या क्या अधिकार होते हैं आपके, ठीक है, आपको जो है कारण पता, आप कारण पता कर सकते हो कि मुझे किस कारण से जो है गिरफ्तार किया जा रहा है, या फिर चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपको जो मजिस्ट्रेट होगा, ठीक है, दंडाधिकारी होगा, उसके सामने होने का अधिकार है आपको, और आपकी जो है अपनी पसंद का वकील कर सकते हो। ये कौन सा है, ट्वेंटी टू। देखिए बारह से लेके आर्टिकल बारह से लेके पैंतीस तक जरूर पढ़िएगा, ये हमारे क्या है, मौलिक अधिकार है, ठीक है, हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं। ये बात करें हम ये लिए कहाँ से गए हैं, तो यूएसए के संविधान से लिए गए हैं, पूछता है एग्जामिनर कहाँ से लिए गए हैं, तो यूएसए के संविधान से लिए गए हैं 12 से 35, ठीक है, जरूर पढ़िएगा, यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर बनता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत में सबसे, भारत में पहली बार जनगणना किस वर्ष हुई थी? ठीक है, फर्स्ट टाइम जो है जनगणना कब हुई थी हमारी, ये हुई थी 1872 में। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर जरूर कर दीजिएगा एक बार। तो हमारी जो जनगणना हुई थी फर्स्ट टाइम 1872 में हुई थी। उस समय हमारे जो वाइसराय थे वो थे लॉर्ड मेयो। लॉर्ड मेयो के शासनकाल में 1872 में फर्स्ट टाइम जनगणना हुई थी। अब एग्जामिनर पूछेगा आपसे पहली बार नियमित जनगणना कब हुई थी, ठीक है, नियमित जनगणना हुई थी 1881 में। उस समय जो वाइसराय थे वो थे लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन जो थे उस समय हमारे वाइसराय थे। 1881 में नियमित जनगणना हुई, लेकिन फर्स्ट टाइम जो जनगणना हुई वो लॉर्ड मेयो के काल, काल में हुई 1872 में। तो 1881 के बाद हर 10 साल बाद, हर 10 साल बाद जो है जनगणना होती है हमारी। अभी 2011 में जो जनगणना हुई वो हमारी थी 15वीं जनगणना। कौन सी? 15वीं जनगणना थी अभी जो 2011 में हुई। अच्छा, 2011 में आपने एक टर्म सुनी होगी एनपीआर, अभी सुन रहे होंगे आप एक टर्म एनपीआर, और लिख जा मेरे को एनपीआर, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म क्या है? नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर। 2011 की जनगणना के अनुसार इसे तैयार किया जा रहा है, ठीक है। इसमें 15 से 15 प्लस कुछ पॉइंट है, अब मुझे नहीं पता वो पॉइंट क्या है, हो सकता है आपकी इसमें education क्वालिफिकेशन भी पूछे, ठीक है। आपका जैसे अभी जो है आपके जेंडर के ऊपर जनगणना होती है तो इसमें जो है education को भी ऐड सकते ऐड कर सकते हैं। मतलब इसमें 15 प्लस पॉइंट है, ठीक है, 15 पॉइंट आपसे रिलेटेड इसमें जोड़े जाएंगे। तो ये एनपीआर एक तैयार किया जा रहा है, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, ठीक है। इसमें आपका जो है पूर्ण जानकारी होगी, आपका बायोमेट्रिक जो है वो भी इसमें लिया जाएगा। तो अभी जो है अब दोबारा जनगणना होगी हमारी और 15 इसमें विवरण, विवरण जो है आपके तैयार किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य का रक्त निम्न में से क्या है, ठीक है। ब्लड जो है आपके शरीर में खून है वो क्या है आपको बताना है। तो यह है टिश्यू, ऊतक जिसे हम बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में से कहते हैं हम टिश्यू, ठीक है। तो याद कीजिएगा मनुष्य का जो रक्त है वो क्या है, एक टिश्यू है, ऊतक, ठीक है। कितनी जो है पाया जाता है, कितना इसका पीएच वैल्यू है, तो सात दशमलव पाँच सॉरी सात दशमलव चार प्रतिशत जो है इसका क्या है, प्रतिशत में नहीं आता आई थिंक। तो इसका जो पीएच वैल्यू है वो कितनी है, सात दशमलव चार, ठीक है। प्रतिशत से मैं बात कर रहा था, तो आपका जो वेट होगा उसका आई थिंक 0.7% या 7% कुछ ऐसे करके है, इसे याद मत कीजिएगा। जितना आपका वेट होता है उसका 7% तो नहीं होगा आई थिंक, ये होगा आपका, हाँ सेवन परसेंट ही होगा, या सेवन परसेंट या जीरो पॉइंट सेवन परसेंट इतना जो है खून होता है आपके बाहर का, ठीक है, आपके शरीर में। लेकिन आप याद मत कीजिएगा इसे, आप इसका पीएच वैल्यू याद कीजिएगा सात दशमलव चार है, और इसे ऊतक कहते हैं हम, यानी टिश्यू कहते हैं। और सामान्यतः जो है हमारा ब्लड जो है पाँच से छः लीटर जो वयस्क से होता है, ठीक है, उसमें कितना खून पाया जाता है, पाँच से छः लीटर, ठीक है। महिलाओं में थोड़ा कम पाया जाता है खून, और हीमोग्लोबिन के कारण जो है खून का रंग लाल होता है। और पूछते हैं खून में कौन सा जो है धातु पाई जाती है, तो आयरन पाया जाता है, ठीक है। खून में कौन सी धातु पाई जाती है, आयरन पाया जाता है। खून का रंग लाल क्यों होता है, तो हीमोग्लोबिन के कारण, ठीक है। ऑक्सीजन जो है उसका आदान प्रदान करने के लिए रक्त जरूरी है। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है सोने की बीमारी निम्न में से किस अंग को प्रभावित करती है, ठीक है। सोने की बीमारी इस तरह से नहीं कि आप सारा दिन लेटे रहे हो सोने की बीमारी होगी। सोने की बीमारी मतलब एक मच्छर है, उसके काटने के बाद आपको जो है तेज बुखार आते हैं, तेज नींद आती है। तो ये किस अंगों को प्रभावित करती है, ये आपके ब्रेन यानी मस्तिष्क को जो है प्रभावित करती है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे एक ट्रिपेनोसोमा करके परजीवी है, उसका वो इसका वाहक है। मच्छर पूछते हैं किस मच्छर के काटने से होती है, तो सीसी इसका नाम है, ठीक है। T S C, T S C इसको हम सी सी पढ़ते हैं। तो ये मक्खी है एक बेसिकली, ये जो है इस बीमारी को उत्पन्न करती है। और ये सोने की बीमारी है, इसमें तेज बुखार आएगा आपको, ठीक है, और नींद लगी रहेगी चौबीस घंटे, वैसे भी आप सोए रहते हो, ठीक है। तो सोने की बीमारी जो है इस, इस मच्छर इस मक्खी से फैलती है। अच्छा, अब आंत, आंत से बात करें तो आंत को जो है एक बीमारी डिफेक्ट करती है, ठीक है। कौन सी बीमारी है, पैचिस इसे हम कहते हैं, पैचिस बीमारी, ठीक है। आंत को मसूड़ों में क्या होता है, पायरिया, ठीक है, पायरिया है आपके मसूड़ों में। ये विटामिन सी की कमी से भी जो है मसूड़ों से खून निकलता है। विटामिन सी की कमी से क्या होता है, आपके जो मसूड़े हैं, ठीक है, उनसे क्या निकलता है, खून निकलता है। विटामिन सी का जो है रासायनिक नेम एस्कॉर्बिक एसिड। अस्थि मज्जा, बोन मैरो, ठीक है, बोन मैरो को जो है एक काला जार करके बीमारी है, काला जार, ठीक है, तो ये बीमारी जो है डिफेक्ट करती है आपकी बोन मैरो में। बोन मैरो में ही जो है आपका आरबीसी बनते हैं। बस आज के लिए इतना ही। आई होप आपको आज का वीडियो लेक्चर अच्छा लगा होगा। वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो thank you for watching us, have a good day.